Lalu Yadav ने सबसे ज़्यादा संपत्ति अगड़ी जाति के लोगों के पास होने को लेकर एक विवाद, एक चर्चा छेड़ दिया है। ऐसे में BJP का क्या स्टैंड है, हम सीधे जानते हैं निखिल से। निखिल, ये बताइए कि जो लालू जी ने जो बयान दिया है एक रिसर्च के आधार पर कि संपत्ति जो है वो सबसे ज़्यादा अगड़ी जाति अट्ठासी से ज़्यादा फीसदी है, तो ऐसे में क्या देख रहे हैं इसको आप?
देखिए, लालू प्रसाद जी सामाजिक न्याय के पुरोधा खुद को क्लेम करते हैं, लेकिन जब भी इनको सत्ता में राजनीतिक भागीदारी देने का दलित पिछड़ों को मौका आया तो इन्होंने भागीदारी परिवार के लिए सुनिश्चित की, धन संपत्ति परिवार के लिए अर्जित की, जितना बक्सा पेटी बेटा बेटी सबको इन्होंने राजनीति की मुख्य धारा में और आर्थिक रूप से सक्षम बनाने का काम किया। जितने माफिया हैं सभी माफियाओं को की उत्पत्ति और संरक्षण देने का काम लालू जी ने किया। और लालू जी अपने गिरेबान में झांके कि उन्होंने अपने शासनकाल के दौरान किस तरीके से आर्थिक न्याय देने के लिए कोई प्रयास किया क्या? जंगल राज की स्थिति तो इसीलिए कही जाती है कि राजनीति सामाजिक न्याय के नाम पर और किया पारिवारिक न्याय, संपत्ति परिवार के लिए अर्जित की और ढिंढोरा आम जनता को प्रोवोक करके सिर्फ वोट बैंक बना करके यादवों को, दलितों को, पिछड़ों को वोट बैंक के रूप में इस्तेमाल किया। अब
क्या ये फिर से कोशिश हो जा रही हो रही है कि एक तरफ धर्म है, धार्मिक न्याय की बात हो रही है, तो दूसरी तरफ जातिगत आधार पर आर्थिक संरक्षण या आर्थिक आधार को उभारा जा रहा है?
देखिए, लालू जी वैसे व्यक्ति हैं कि जो वित्त मंत्री रहते हुए इन्होंने भ्रष्टाचार और अनियमितता का जो आरोप लगा तो आज तक सजा और जेल और कानूनी पेच इनका फंसा हुआ है। अब खुद को अर्थशास्त्री समझ समझने लगे हैं। अब इनको अगर अर्थशास्त्र की थोड़ी भी समझ होती तो देश की आज़ादी के बाद जो पृष्ठभूमि नेहरू जी ने, नेहरूवादी राजनीति ने रखी, असमान शिक्षा, असमान चिकित्सा, असमान सामाजिक व्यवस्था की जो पृष्ठभूमि रखी गई, उसी का खामियाजा आज हम लोग भुगत रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने आज अपने मंत्रिमंडल में 27 ओबीसी समाज के मंत्रियों को जगह दी है और नरसिम्हा राव के समय तक एक ओबीसी मंत्री था केंद्र सरकार में, वीरप्पा मोइली। लालू जी को याद है क्या? लालू जी ने कहीं भी ऑनलाइन या ऑफलाइन रिकॉर्ड ढूंढ लीजिए कि ओबीसी कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देने के लिए, संवैधानिक दर्जा देने के लिए इन्होंने कहीं आवाज उठाई हो। नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया।
अभी क्यों उठा रहे हैं? क्या विधानसभा चुनाव है इसलिए?
देखिए, लालू जी वोट बैंक की राजनीति करते हैं और अब इनका वोट बैंक संकुचित नजर आ रहा है।
और जिस तरीके से तमाम ढिंढोरा पीटने के बाद चार सीटों पर सिमट गई RJD, अपेक्षाकृत सफलता नहीं मिली। अब RJD बहदवास है कि कैसे वोट बैंक का दायरा बढ़ाया जाए, तो पिछड़ा, अगड़ा और तमाम तरह के हथकंडे और जुगत भिड़ाने में लगे हैं। और ऐसी पार्टी जो कांग्रेस की गोद में बैठी हो, सामाजिक न्याय के बारे में कैसे बात कर सकती है? कांग्रेस ने सामाजिक न्याय के लिए कोई एक काम किया हो तो बता दे।
आपने सुना कि लालू से लेकर कांग्रेस तक को समेटने की कोशिश की जा रही है BJP के तरफ से। नज़र भले संपत्ति पर हो, लेकिन ध्यान विधानसभा चुनाव में वोट बैंक पर है। हमारे सहयोगी शैलेश के साथ प्रकाश कुमार, ABP news, Patna.